Hello friends, gas stove repairing सीखने से पहले आपके पास कौन कौन से औजार होने चाहिए पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। साथ ही बेस्ट कंपनी का टूल भी सजेस्ट करने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो ये सभी टूल्स गैस स्टोव रिपेयरिंग में काम आते हैं। तो सबसे पहला नंबर में बात करें तो ये सलाई रिंच है और ये तपरिया कंपनी का है और इसकी प्राइस की बात करें तो 350 रुपये के आसपास इसकी प्राइस मार्केट में पड़ती है। सेकेंड नंबर में जो हमारा टूल आता है वो है पिलास। तो ये भी तपरिया कंपनी का है और इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस लगभग 250 रुपये होती है। और तीसरे नंबर में जो टूल आता है वो है रिंच। तो ये आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, मार्केट में यही सब कंपनी चलता है। और इसकी प्राइस की बात करें तो लगभग 30 रुपये आपको इसके प्राइस पड़ेंगे। और इसका नंबर की हम बात करें तो 8 और 9 नंबर का रिंच आपको लेना है। तो चौथे नंबर में रिंच आता है 10 और 11, ये भी मार्केट में आपको 30 रुपये से 35 रुपये के बीच में आपको मिल जाता है। तो आपको ये किसी भी कंपनी का ले लेना है। तो ये टेप आपको हार्डवेयर की दुकान में मिल जाएगा और इसकी प्राइस की बात करें तो 20 रुपये इसकी प्राइस है। ये आपको कोई भी कंपनी का मिल जाएगा। तो अब हम बात करते हैं स्क्रू ड्राइवर की। ये स्क्रू ड्राइवर जो है 6 का सेट आता है और 6 का सेट आपको लगभग जो है 300 रुपये के आसपास में तपरिये कंपनी का मिल जाएगा। तो आपको ये वाला स्क्रू ड्राइवर ही लेना है। अब हम बात करते हैं कि ये आपको पतले पेचकस भी आपको ये ले लेना है। ये पतला पेचकस आपको 10 से 15 रुपये में मिल जाएगा और कोशिश करेंगे कि इससे लंबा वाला ही पतला पेचकस लेंगे। अब जो हमारा नेक्स्ट टूल आता है वो है ये तार। ये ब्रेक का तार आपको किसी भी साइकिल दुकान में मिल जाएगा। कोई भी पुराना ब्रेक का तार आप ले सकते हैं, ये आपको फ्री में वहाँ से अवेलेबल हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि ग्रीस की। तो ये ग्रीस जो है वो स्पेशली गैस स्टोव रिपेयर करने के लिए आता है। ये आपको कोई भी कंपनी का मिले तो आप ले सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा ग्रीस होता है और इसकी जो प्राइस की हम बात करें तो 15 से 20 रुपये पड़ता है। देख सकते हैं यहाँ पे 15 रुपया इस ग्रीस का प्राइस है। नॉर्मली जो है आप इस ग्रीस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको हार्डवेयर की दुकान में मिल जाएगा और तो इस ग्रीस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि इन दोनों ग्रीस में से कौन सा ग्रीस आपको लेना चाहिए और इस ग्रीस का क्या काम होता है, तो हम नेक्स्ट वीडियो में ये आपको बताएंगे। तो ये ग्रीस आपको परचेज कर लेना है। तो लास्ट टूल की बात करें तो हैंड हैमर, इसे हम आम भाषा में हथौड़ी भी कहते हैं और ये आपको टाटा कंपनी का मिल जाएगा। और ये इसका वजन की हम बात करें तो 500 ग्राम इसका वेट है। आप इसे तपड़िया कंपनी का भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे टाटा कंपनी का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं तो ये आपको लगभग जो 160 रुपये में मिल जाएगा, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल कभी कभी होता है, फिर भी आपको ये चीज़ें होनी चाहिए। तो लगभग ये सारे टूल्स जो है एक गैस स्टोव रिपेयरिंग करते वक्त आपके पास होने चाहिए। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये सभी टूल्स के क्या क्या काम आते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।